सबसे पहले मैं dainik jagran के हर पाठक को, अखबार के प्रकाशन और अखबार को घर घर तक पहुंचाने के कार्य से जुड़े हर व्यक्ति को, विशेषकर हॉकर बंधुओं को, आपकी संपादकीय टीम को हीरक जयंती पर बहुत बहुत बधाई देता हूं, बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। बीते 75 वर्ष से आप निरंतर देश के करोड़ों लोगों का सूचना और सरोकार से जोड़े हुए हैं। देश के पुनर्निर्माण में dainik jagran ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। देश को जागरूक करने में आप अहम रोल अदा करते रहे हैं। भारत छोड़ो आंदोलन की पृष्ठभूमि में जो कार्य आपने शुरू किया वो आज नए भारत की नई उम्मीदों, नए संकल्पों और नए संस्कारों को आगे बढ़ाने में सहयोग कर रहा है। मैं dainik jagran पढ़ने वालों में से एक हूं, शायद शुरुआत वहीं से होती है। अपने अनुभव के आधार पर मैं कह सकता हूं कि बीते दशकों में dainik jagran ने देश और समाज में बदलाव लाने की मुहिम को शक्ति दी है। बीते 4 वर्षों में आपके समूह और देश के तमाम मीडिया संस्थानों ने राष्ट्र निर्माण के मजबूत स्तंभ के तौर पर अपने दायित्व का बखूबी निर्वहन किया है। चाहे वो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान हो, चाहे स्वच्छ भारत अभियान हो, ये अगर जन आंदोलन बने हैं तो इसमें मीडिया की भी एक सकारात्मक भूमिका रही है। dainik jagran भी इसमें अपना प्रभावी योगदान देने के लिए हमेशा आगे रहा है। हाल में ही वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से मुझे आप सभी से संवाद करने का अवसर मिला था। तब मुझे बताया गया था कि स्वच्छता के लिए कैसे आप सभी पूरे समर्पण से कार्य कर रहे हैं। साथियों, समाज में मीडिया का ये रोल आने वाले समय में और भी महत्वपूर्ण होने वाला है।
आज डिजिटल क्रांति ने मीडिया को, अखबारों को और विस्तार दिया है और मेरा मानना है कि नया मीडिया नए भारत की नींव को और ताकत देगा।